आ चुके हैं गाइस एक बार फिर से एक नए वीडियो के साथ। सो गाइस काफ़ी लोगों ने comment किया है कि उनको अब ये कंफ्यूजन है गाइस कि काउंसलिंग के दिन क्या क्या डॉक्यूमेंट्स ले जाने हैं जनरल ओबीसी एंड एससी एसटी वालों को। तो गाइस यही मैं आज आपको इस वीडियो में बताने वाला हूँ, जो कि यूजी वालों के लिए मैं बताने वाला हूँ गाइस। सो गाइस इसलिए वीडियो पे लास्ट तक जरूर बने रहिएगा, जिससे कि आप लोगों से कोई भी डिटेल मिस ना हो सके। बट दोस्तों वीडियो शुरू करने से पहले आप लोगों से एक रिक्वेस्ट है, अगर आप मेरे चैनल पे नए हो, वीडियो को पहली बार देख रहे हैं तो चैनल को Subscribe करके बेल आइकन को हिट कर लें, जिससे कि मेरी आने वाली वीडियो की नोटिफिकेशन आप लोगों को मिलती रहे। सो गाइस अब चलिए वीडियो को स्टार्ट करते हैं। Hello friends, welcome to my official YouTube channel online form in Hindi. My name is Piyush Gupta. So ये है गाइस हमारा इंफॉर्मेशन पेज। तो यहाँ पे मैं आपको दिखाने वाला हूँ कि आपको क्या-क्या डॉक्यूमेंट्स लेके जाने होंगे। डॉक्यूमेंट्स फॉर काउंसलिंग के लिए मैं यहाँ पे बताने वाला हूँ। तो सबसे पहले गाइस यहाँ पे जनरल वालों की बात आती है। तो जनरल वालों की यानी सामान्य कैटेगरी यानी सामान्य श्रेणी वालों के लिए तो यहाँ पे सबसे पहले आप लोगों को काउंसलिंग लेटर ले जाना होगा। जी हाँ दोस्तों, काउंसलिंग लेटर अगर आपके पास नहीं रहेगा तो आपको एंट्री नहीं दी जाएगी काउंसलिंग हॉल में। तो इसलिए गाइस आप लोगों से रिक्वेस्ट है कि आप लोग काउंसलिंग लेटर अपना जल्द से जल्द डाउनलोड करके प्रिंट कर लें। उसके बाद आपका एंट्रेंस एडमिट कार्ड है। अब एंट्रेंस एडमिट कार्ड जो आपने एंट्रेंस देने के लिए अपना एडमिट कार्ड प्रिंट कराया था उसकी भी कॉपी आपको यहाँ पे ले जानी होगी। फिर उसके बाद गाइस आपको अगर आप ई डब्ल्यू एस कैटेगरी में आते हैं जनरल के तो आप ई डब्ल्यू एस का सर्टिफिकेट भी ले जा सकते हैं। फिर उसके बाद टेंथ एंड ट्वेल्थ की मार्कशीट आपके पास होनी चाहिए, transfer certificate and character character certificate होनी चाहिए। तो यहाँ पे दोस्तों कुछ लोगों को नहीं पता कि कैरेक्टर सर्टिफिकेट कहाँ से मिलता है। तो कैरेक्टर सर्टिफिकेट आपके प्रीवियस कॉलेज से मिलेगा, जिसके लिए आप अप्लाई करेंगे तो आपको एक दो दिन में आपका कैरेक्टर सर्टिफिकेट मिल जाता है। तो उसके बाद दोस्तों आपको domicile certificate and income certificate यानी कि आपको यहाँ पे अपना निवास प्रमाण पत्र और आय प्रमाण पत्र यहाँ पे लगता है जनरल वालों के लिए। गाइस यहाँ पे कास्ट सर्टिफिकेट नहीं लगता, यानी कि जाति प्रमाण पत्र नहीं लगता, सिर्फ आपको डोमिसाइल एंड इनकम सर्टिफिकेट यहाँ पे लगाने हैं। उसके बाद गाइस आपको पांच फोटोज ले जाने हैं और आपके कोर्स में जो आपके लिए बताया गया है कि आपकी फ़ीस कितनी है तो आपको उतनी ही फीस ले जानी होगी। और अगर दोस्तों आपने वेटेज के लिए भी अगर अप्लाई किया हुआ है तो आपको वेटेज के लिए जिस चीज़ के लिए आपने अप्लाई किया है, जैसे कि एनसीसी, आरआर या फिर आप प्रीवियस कॉलेज जो इंटर का कॉलेज या फिर आपका ग्रेजुएशन का जो कॉलेज रहेगा वो आपने सेम कॉलेज में ही स्टडी किया है तो यहाँ पे आपको वेटेज मिल जाता है। और यहाँ पे मैक्सिमम वेटेज आपका पंद्रह होता है गाइस। अगर आप इन तीन श्रेणी में आते हैं तो आपको वेटेज भी मिल जाएगा। और अगर गाइस आपके पास फिजिकल हैंडीकैप या आप दिव्यांग है, अगर आपके पास कोई ऐसा सर्टिफिकेट है तो आप उसे भी लगा देंगे, जिससे कि आपको और भी छूट मिल जाएगा। उसके बाद दोस्तों अब बात कर लेते हैं ओबीसी वालों के लिए। जी हाँ दोस्तों, ओबीसी वालों के लिए यानी कि अदर बैकवर्ड कास्ट वालों के लिए। तो यहाँ पे दोस्तों यहाँ पे आपको काउंसलिंग लेटर ले जाना होगा। काउंसलिंग लेटर के लिए दोस्तों आपको अपना डाउनलोड करना होगा वेबसाइट से। उसके बाद आपको एंट्रेंस एडमिट कार्ड ले जाना होगा। एंट्रेंस एडमिट कार्ड दोस्तों जो आपने एंट्रेंस के पहले दिया था उसकी कॉपी। उसके बाद आपको twelfth sorry tenth and twelfth की मार्कशीट ले जानी होगी। Transfer certificate and character certificate आपको ले जाना होगा। उसके बाद यहाँ पे आपको डोमिसाइल का and caste and income certificate भी ले जाना होगा। जी हाँ दोस्तों, ओबीसी वालों को आय, जाति, निवास तीनों को ही ले जाना होगा। और उसके बाद दोस्तों आपको यहाँ पे पांच फोटोज ले जाने हैं और आपके कोर्स की जो फीस होगी वो आपको ले जाना होगा। और अगर आपने वेटेज के लिए गाइस अप्लाई किया है तो उसका भी सर्टिफिकेट आपको यहाँ पे लगाना होगा। उसके बाद गाइस अब बात कर लेते हैं एससी एंड एसटी वालों के लिए। तो यहाँ पे गाइस एससी और एसटी वालों को काउंसलिंग लेटर ले जाना होगा। उसके बाद एंट्रेंस एडमिट कार्ड ले जाना होगा। उसके बाद गाइस यहाँ पे आपको टेंथ एंड ट्वेल्थ की सर्टिफिकेट यानी कि मार्कशीट ले जानी होगी, ट्रांसफर सर्टिफिकेट ले जाना होगा, कैरेक्टर सर्टिफिकेट ले जाना होगा। उसके बाद domicile, caste and income certificates भी ले जाने होंगे। फिर दोस्तों अगर आप उसके बाद दोस्तों आपको पांच फोटोज ले जाने हैं। जी हाँ दोस्तों, फाइव फोटोज आपको ले जाने हैं और आपकी आपने जिस कोर्स के लिए अप्लाई किया है उसकी उसके अकॉर्डिंग आपकी जो फीस होगी आप उतना ले जाएंगे। उसके बाद दोस्तों आपको यहाँ पे वेटेज के लिए अगर आप अप्लाई करते हैं तो आप वेटेज का भी सर्टिफिकेट यहाँ पे ले जाएंगे। और अगर दोस्तों आप दिव्यांग है या सेनानी आश्रित के कैटेगरी में आते हैं तो अगर आपके पास उसका भी सर्टिफिकेट है तो आप उसे भी लगा दें, आपको बेनिफिट मिलेगा। उनकी कैटेगरी अलग होती है। आपको मैंने उसमें प्रीवियस वीडियो में आपको बता दिया था, पहले की वीडियो में आपको मैंने बताया है कि किस डेट में किस लोगों का आपका एडमिशन होगा। अगर आपको नहीं पता है गाइस तो आप लोग ये वीडियो भी देख सकते हैं, इसका लिंक मैंने डिस्क्रिप्शन में दे दिया है गाइस, और आपको एंड स्क्रीन और आई बटन पे भी मिल जाएगा, वहां से भी आप जाके देख सकते हैं कि किसके लिए कितना फीस लगने वाला है और किसको कब जाना है। ये सारी जानकारी मैंने दोस्तों पिछले वीडियो में आपको दे दिया था। तो ये था गाइस आज का हमारा इन्फॉर्मेशन वीडियो। आई होप दोस्तों आपको वीडियो पसंद आया होगा। और अगर दोस्तों आपको वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक एंड शेयर जरूर करें। और अगर दोस्तों आपको कोई भी डाउट हो तो आप मुझे comment बॉक्स कर comment बॉक्स में comment करके पूछ सकते हैं, मैं आपको रिप्लाई देने की पूरी कोशिश करता हूं और कर, मैं देता भी हूं गाइस। और अगर दोस्तों आप मुझे इंस्टाग्राम और टेलीग्राम पे फॉलो करते हैं, वहाँ पे भी मैं आपको रेगुलर बेसिस पे रिप्लाई देता रहता हूँ। पर्सनल मैसेज का भी वहाँ पे मैं रिप्लाई देता रहता हूँ। तो गाइस अगर आपने मुझे इंस्टाग्राम और टेलीग्राम पे ज्वाइन नहीं किए हैं तो आप मुझे इंस्टाग्राम पे फॉलो और टेलीग्राम पे ग्रुप ज्वाइन कर सकते हैं। सो गाइस आज के लिए बस इतना ही, मिलता हूँ आपसे अगले वीडियो में। टिल then bye bye, जय हिंद दोस्तों, thanks for watching.